Best laptop under thirty thousand rupees. अगर आपका बजट भी तीस हज़ार रुपये के आसपास में है और आप तीस हज़ार रुपये के अंदर में एक पैसा वसूल लैपटॉप लेना चाहते हो तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जो है top five best laptop under thirty thousand बताने वाले हैं, जो कि आज के डेट में आपको जो है एक पैसा वसूल कन्फिगरेशन आपको ऑफर करता है। वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि आपको पता चल जाए कि भाई आपके ज़रूरत के अनुसार कौन सा लैपटॉप आपके लिए बिल्कुल फिट बैठता है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फिफ्थ नंबर पर जो आप लैपटॉप ले सकते हैं वो है डेल की तरफ से आने वाला लैपटॉप है। इस लैपटॉप की अगर डिस्प्ले की बात करें तो 15.6 इंचेस का डिस्प्ले है, Ryzen 3 3250U का प्रोसेसर है, एट जीबी का रैम है, two hundred fifty six GB का एस एस डी है और विंडोज़ 11 और ऑफिस इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। आप जान लो कि डेल की तरफ से आने वाला ये वाला लैपटॉप आपको क्यों आपको कंसिडर करना चाहिए। रैम की बात करोगे तो इसमें 3200 फ्रीक्वेंसी मेगाहर्ट्ज़ का हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी का रैम इसमें लगा हुआ है, यानी कि प्रोसेसिंग स्पीड आपको इस लैपटॉप में बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। बिल्ड क्वालिटी की बात करोगे तो बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी इस लैपटॉप में आपको देखने को मिलेगा। और अगर ओवरऑल देखा जाए ना तो इस प्राइस रेंज के अंदर में आपको जो है बहुत ही अच्छा लैपटॉप आपको ये ऑफर करता है। बहुत लोग ऐसे होते हैं कि जो लैपटॉप खरीदने के बाद ना उसमें कोई अपग्रेड करने का या फिर ये सब करने का कोई जो है तामझाम रखना नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि भाई मैंने जैसे ही लैपटॉप लिया और वैसे ही मैं हमेशा इसको यूज़ करूँ। तो डेल की तरफ से आने वाला ये वाला लैपटॉप बेस्ट है। जो लोग स्टूडेंट हैं, online classes, online teaching, coding, programming के लिए लैपटॉप लेना चाहते हैं ना, तो ये वाला लैपटॉप बिंदास आप ले सकते हो। फोर्थ नंबर पर जो लैपटॉप आप ले सकते हो वो है ASUS VivoBook 15 laptop. इस लैपटॉप की अगर डिस्प्ले की बात करोगे तो इसमें आपको जो है 15.6 इंचेस का डिस्प्ले मिलने वाला है। प्रोसेसर Ryzen 3 3250U का प्रोसेसर है, एट जीबी का रैम, two hundred fifty six GB का M dot two N V M E का एस एस डी इसमें लगा हुआ है और इसमें आपको विंडोज़ 11 आपको जो है प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि आसूस की तरफ से आने वाला ये वाला लैपटॉप आपको क्यों कंसीडर आपको करना चाहिए। देखो इसमें जो एट जीबी का रैम लगा हुआ है वो आपका फोर जी बी ऑनबोर्ड रैम है और फोर जी बी आपका सिस्टम रैम इसमें लगा हुआ है। जबकि इसी प्राइस रेंज में और किसी लैपटॉप में देखोगे तो एट जीबी का जो पूरा का पूरा जो रैम होता है ना वो पूरा पूरा स्लॉट जो जो स्लॉट में जो लग के रैम आता है वैसा रैम उसमें देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें जो फोर जीबी का रैम जो ऑनबोर्ड रैम है उससे आपको जो है परफॉर्मेंस आपको जो है अच्छा देखने को मिलेगा नॉर्मल किसी एट जी बी रैम वाले लैपटॉप के मुकाबले। तो इसमें जो एट जी बी का रैम जो है जो जो कि फोर जी बी सिस्टम रैम और फोर जी बी ऑनबोर्ड रैम के साथ आता है, तो ओवरऑल इसमें प्रोसेसिंग स्पीड आपको जो है बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलता है। आसूस के इस लैपटॉप में आपको जो है 200 निट्स वाला जो है ब्राइटनेस वाला डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही इसमें आपको जो है 83% जो है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको देखने को मिलेगा, यानी कि आपका जो लैपटॉप का जो स्क्रीन है ना उसमें बेजल जो है बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगा, जिससे कि आपका जो है बहुत ही प्रीमियम लुक वाला ये लैपटॉप आपको जो है देखने को मिलता है। इसके साथ ही इस लैपटॉप में आपको जो है बैटरी का परफॉर्मेंस आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि इस लैपटॉप में जो है बैटरी का लाइफ अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इसमें जो आपको जो है डुअल बैंड वाईफाई का भी सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इसमें आपको जो है फिंगरप्रिंट रीडर का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ इसमें आपको जो है यूएसबी 3.2 और टाइप सी जैसे नॉर्मल जितने भी पोर्ट्स हैं वो सारे के सारे पोर्ट्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो थर्टी थाउजेंड के प्राइस रेंज के आसपास में आपको जो है ये वाला लैपटॉप भी आपको कंसिडर आपको करना चाहिए।
थर्ड नंबर पर जो लैपटॉप आप ले सकते हैं वो है ऑनर की तरफ से आने वाला मैजिक बुक X15 laptop. और यकीन मानो थर्टी थाउजेंड का प्राइस रेंज में ये वाला जो आपको जो कॉन्फ़िगरेशन ऑफर करता है ना, इस प्राइस रेंज में कोई भी आपको ऑफर आपको नहीं कर पाएगा। डिस्प्ले की बात करोगे तो इसमें आपको जो है 15.6 इंचेस का डिस्प्ले है, Intel i three tenth generation का प्रोसेसर है, एट जी बी का रैम, two hundred fifty six G B का एस एस डी और विंडोज़ टेन इसमें आपको जो है प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि Honor MagicBook X fifteen वाले लैपटॉप को आपको क्यों कंसीडर करना चाहिए। देखो प्राइस के अकॉर्डिंग ये जो कॉन्फ़िगरेशन ऑफर करता है ना, बहुत ही अच्छा कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑफर करता है। और सबसे अच्छा बात यह है कि इस जो ये वाला जो लैपटॉप है ना, इसका बिल्ड क्वालिटी देखोगे तो बहुत ही प्रीमियम और स्टाइलिश इसका बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। प्लस इसका जो बॉडी जो है वो प्योर एल्यूमिनियम मेटल फ्रेम का ये बना हुआ है। इसके साथ ही ऑनर की तरफ से आने वाला ये वाला लैपटॉप जो है लो ब्लू लाइट सर्टिफाइड के साथ ये आता है और इसमें आपको जो है फ्लिकर फ्री सर्टिफिकेशन के साथ ये लैपटॉप आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही इस लैपटॉप में आपको जो है 65 वाट का टाइप सी का फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज में देखोगे ना तो किसी भी लैपटॉप में आपको जो है टाइप सी फास्ट चार्जिंग के साथ आपको देखने को आपको नहीं मिलेगा। इसके साथ ही ऑनर के इस लैपटॉप में आप जो है 59% तक का बैटरी आप जो है मात्र 30 मिनट में आप जो है चार्ज आप कर सकते हैं। इसके साथ इसमें आपको जो है two in one fingerprint reader का भी ऑप्शन मिलता है, यानी कि एक ही बटन है उससे आप पावर ऑन ऑफ भी कर पाएंगे और उसी से आप जो है फिंगरप्रिंट लॉक भी आप लगा पाएंगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो इस प्राइस रेंज में ऑनर की तरफ से आने वाला ये बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही अच्छा दिखने वाला लैपटॉप है, जो कि एक अच्छे बिल्ड के साथ और एक अच्छे कॉन्फ़िगरेशन के साथ आता है। तो बेसिक आपको जो है ये वाला लैपटॉप की आपको जो है कंसीडर आपको करना चाहिए। सेकंड नंबर में जो लैपटॉप आप ले सकते हैं वो है एसर की तरफ से आने वाला Acer Extensa 15 laptop. डिस्प्ले की बात करोगे तो इसमें आपको जो है 15.6 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है, Intel i three eleventh generation का प्रोसेसर है, एट जीबी का रैम, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी का एस एस डी और विंडोज इलेवन इसमें आपको जो है प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि एसर वाला ये वाला लैपटॉप आपको क्यों आपको कंसिडर करना चाहिए। देखो इस लैपटॉप में आपको जो है आई थ्री इलेवंथ जनरेशन का प्रोसेसर मिलता है, जो कि तीस हजार रुपये के प्राइस रेंज के आसपास में देखोगे ना तो सबसे अच्छा processor I three eleventh generation ही है। अगर बहुत लोग चाहते हैं कि भाई मुझे प्रोसेसर बहुत ही अच्छा चाहिए तो बेशक आप जो है Intel i three eleventh generation के साथ ही जाओ, क्योंकि इस प्राइस रेंज में इससे अच्छा प्रोसेसर वाला लैपटॉप आपको जो है नहीं मिलने वाला है। इसके साथ ही इस लैपटॉप में आपको जो है बैटरी परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा मिलने वाला है, यानी कि इसका जो है बैटरी बैकअप है जो है बहुत ही एक्सीलेंट है। और इसमें भी जो एट जीबी का रैम मिलता है वो फोर जीबी ऑनबोर्ड रैम है और फोर जीबी सिस्टम रैम है, जो कि नॉर्मल किसी एट जीबी रैम वाले लैपटॉप के मुकाबले इसमें आपको प्रोसेसिंग स्पीड बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलता है। इसके साथ ही इसमें आपको जो है डुअल बैंड वाईफाई का भी सपोर्ट मिलता है। और ये वाला जो लैपटॉप है ना ये दो वेरिएंट में आता है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी वाला वेरिएंट जो मैं अभी अब आपको बता रहा हूँ। अगर आप जो है दो हज़ार रुपये बचाना चाहते हैं तो दो हज़ार रुपये लेस करके आपको जो है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स जीबी का एस एस डी वाला भी लैपटॉप आपको जो है देखने को मिलता है। तो दोनों का ही लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। सेम कॉन्फ़िगरेशन है, कुछ चेंज नहीं है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी वाला जो लैपटॉप है वो दो हज़ार महंगा है और टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स जीबी वाला एस एस डी वाला जो लैपटॉप है वो दो हज़ार सस्ता है। आपके हिसाब से जो फिट बैठता है वो लैपटॉप आप ले सकते हो।
अब जान लेते हैं कि नंबर वन पे वो कौन सा लैपटॉप है जो आपके लिए बिल्कुल पैसा वसूल लैपटॉप है। और ये एक ऐसा लैपटॉप है ना जो कि हर तरफ से बिल्कुल ऑलराउंडर लैपटॉप है, क्योंकि देखो बहुत सारे लोग ऐसा चाहते हैं कि भाई मैं लैपटॉप भी लूँ, कॉन्फ़िगरेशन भी अच्छा हो, सब कुछ अच्छा हो, प्लस इन फ्यूचर उसमें अपग्रेड करने का भी ऑप्शन हो और प्राइस भी बजट सेगमेंट के अंदर में हो, यानी कि आपको जो है इन फ्यूचर तीन से चार से पाँच साल तक आपको जो है लैपटॉप चेंज करने का जरूरत ना पड़े। तो उनके लिए ये वाला लैपटॉप है एच पी फिफ्टीन एस, जो कि फर्स्ट नंबर वाला ये लैपटॉप है। अगर डिस्प्ले की बात करोगे तो इसमें आपको जो है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचज़ का इसमें डिस्प्ले है, Ryzen 5300U का प्रोसेसर है, एट जीबी का रैम, two hundred fifty six GB का M dot two N V M E का एस एस डी है और विंडोज़ इलेवन और ऑफिस इसमें प्री इंस्टॉल आपको देखने को मिल जाता है। अब जान लो कि नंबर वन में ये जो लैपटॉप है एच पी फिफ्टीन एस, ये वाला आपको क्यों आपको कंसिडर करना चाहिए। देखो इसमें जो राइजन की तरफ से आने वाला Ryzen 5300U का प्रोसेसर जो लगा हुआ है ना, ये आपका चार कोर और एट थ्रेड वाला ये प्रोसेसर है। जबकि नॉर्मल आप आई थ्री इलेवंथ जनरेशन वाले प्रोसेसर आप देखोगे तो वो आपका जो है दो कोर और चार थ्रेड आपको देखने को मिलेगा, यानी कि इस प्राइस रेंज में जो भी लैपटॉप आप देखोगे। तो अगर आप चाहते हो कि भाई आपका तीस हज़ार रुपये से थोड़ा सा बजट आप बढ़ा सकते हो और आप जो है चार कोर और एट थ्रेड वाले प्रोसेसर के साथ जाना चाहते हो तो बेशक आप ले सकते हो। अब जान लो कि भाई ये वाला लैपटॉप जो किन लोगों को लेना चाहिए, क्योंकि इसमें चार कोर और जो है एट थ्रेड वाला ये वाला जो लैपटॉप है। देखो अगर आप जो है कोडिंग करते हो, प्रोग्रामिंग करते हो, बजट सेगमेंट के अंदर में अगर आप जो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो, अगर आप जो है फोटोशॉप के लिए या फिर आपको जो है ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो, कोडिंग, प्रोग्रामिंग या फिर स्टडी पर्पज़ के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो, और ऑब्वियसली बजट आपका बहुत ही लिमिटेड है, तो बेशक आप जो है एच पी फिफ्टीन एस के साथ जा सकते हो। और इस लैपटॉप को कंसिडर करने का और एक सबसे बड़ा वजह यह है कि इसमें आप जो है इन फ्यूचर आप जो है अप टू सिक्सटीन जीबी तक अपने रैम को आप अपग्रेड कर सकते हो, यानी कि आने वाले चार से पाँच साल में भी आपको जो है लैपटॉप चेंज करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि अब जब जब भी आपको लगे कि नहीं मुझे परफॉर्मेंस जो है और भी फास्ट करना है तो इसमें आप जो है सिक्सटीन जीबी रैम तक लगा के अपने लैपटॉप का परफॉर्मेंस और बढ़ा सकते हो। प्लस इसमें जो रैम जो लगा हुआ है ना वो आपका three thousand two hundred frequency megahertz का रैम लगा हुआ है, जिससे कि आपको ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको जो है बहुत ही जबरदस्त सुपर डुपर फास्ट आपको देखने को आपको मिलता है। इसके साथ ही एचपी के इस लैपटॉप में आपको जो है टू हंड्रेड फिफ्टी निट्स का ब्राइटनेस वाला डिस्प्ले इसमें दिया गया है। ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले का क्वालिटी भी इसमें बहुत ही अच्छा है। इसके साथ ही एचपी के इस लैपटॉप में आपको जो है यूएसबी टाइप सी का पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और आपको जो है एलेक्सा बिल्ट इन का भी फीचर आपको देखने को मिलता है, यानी कि अपने वॉइस कमांड से अपने लैपटॉप को आप जो है ऑपरेट अप कर पाओगे, जो कि इस प्राइस रेंज में कोई भी लैपटॉप आपको ऑफर आपको नहीं करता है। और जितने भी लैपटॉप के बारे में आपको बताया गया है सभी का जो है बेस्ट प्राइस वाला लिंक आपको इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसको जो है घर बैठे अमेजोन से आप खरीद सकते हो।